हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड, आज मैं फिर एक नए डिज़ाइन में अंगूठे वाली लेडीज़ या गर्ल्स सॉक्स बनाने जा रही हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है, वूल भी बहुत कम लगती है, देखने में बहुत सुंदर लगती है। तो फिर मैंने ये दो कलर लिए हैं, कलर्स आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। ये वर्धमान की थ्री प्लाई की वूल है, दस नंबर की सिलाई ली है। और फ्रेंड मैंने ये पैंतालीस फंदे डाले हैं, सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते। फ्रेंड मैंने इसकी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ पलवाइस रो बनाई, यानी इसकी अट्ठारह सिलाइयाँ की हैं। इसी तरह से फ्रेंड मैंने एक और बनाया हुआ है, इसमें भी मैंने फ्रेंड्स एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ, नौ पलवाइस रो बनाई है, यानी अठारह सिलाइयाँ की हैं। इसमें भी मैंने दस नंबर की सिलाई ली है, इसमें भी मैंने पैंतालीस फंदे डाले हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इन दोनों साइड्स को हम ज्वाइंट करेंगे। तो पहले इस साइड को करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे। अब सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड मैंने यहाँ से पैंतालीस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया, ये हमारी सीधी साइड है। अब हम ये देखिए, ये भी हमारी सीधी साइड है, तो ये हमारी उन्नीसवीं सिलाई हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली। अब यहाँ पे भी हम अठारह सिलाइयाँ कर चुके हैं, उन्नीसवीं सिलाई हम यहाँ पे करेंगे, तो ये भी सीधी साइड है, तो यहाँ पे हम इसको ज्वाइंट करेंगे इस तरह से। तो फ्रेंड पैंतालीस फंदे हमारे ये हैं, पैंतालीस फंदे हमारे ये हो गए, दोनों साइड के फंदे मिला के हमारे यहाँ पे नब्बे फंदे हो जाएंगे। सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे और फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड ये पूरी रो यहाँ तक कंप्लीट करके, यानी पूरे न-, ये हमारे नब्बे फंदे हैं, इन नब्बे फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे फिर सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। तो फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। अब सीधी साइड पे क्या करेंगे, सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे और फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स ये पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे भी सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएँगे। तो फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे अब हमने दूसरी कलर वाली वूल भी अटैच कर ली है। अब हम क्या करेंगे, अब हम डिज़ाइन डालेंगे। ये देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और दूसरी वाली वूल है जो उसको भी हम अपनी साइड ले आएँगे इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, सीधी साइड पे भी हमने उल्टा ही बुनना है। एक फंदा इस येलो कलर से इसको इस तरह से दबा लेंगे, फिर दूसरा फंदा ग्रीन कलर से, फिर इसको इस तरह से दबा लेंगे, एक फंदा इस तरह से। देखिए एक फंदा हमने इसको, इस वाली वूल को हमने आगे ही लेके आना है इस तरह से। ये देखिए एक फंदा येलो कलर वाली वूल से, फिर इस वाली वूल को हम आगे लेके आएँगे इस तरह से, उस ग्रीन वाली वूल से हम एक फंदा उल्टा बुनेंगे इस तरह से। फिर इस वाली वूल को हम आगे लेके आएँगे इस तरह से, और फिर येलो कलर वाली वूल से हम ये फंदा बुनेंगे उल्टा इस तरह से। सभी फंदों को हमने इस तरह से बुनना है, एक येलो कलर से और एक ग्रीन कलर से। लेकिन अब हम इस फंदे, इस वाली वूल को हम इस तरह से आगे लाएँगे और ग्रीन वाली वूल से हम दूसरा फंदा बुनेंगे। इस तरह से आगे लेके आएँगे, येलो कलर वाली वूल से फंदा बुनेंगे। फिर इस वाली वूल को हम इस तरह से अंगूठे के नीचे इस तरह से दबा लेंगे, फिर ग्रीन वाले कलर वूल से हम फंदा बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए इस तरह से आएगा फ्रेंड। एक फंदा हम इस वाली कलर वाली येलो कलर वाली वूल से बुनेंगे, एक फंदा हम ग्रीन कलर वाली वूल से बुनेंगे इस तरह से। तो इस तरह से हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। तो फ्रेंड उल्टी साइड पे आ गए हैं, तो सीधी साइड पे फ्रेंड इस तरह से ये डिजाइन आएगा।
अब उल्टी साइड पे आ गए हैं। उल्टी साइड पे हम क्या करेंगे, उल्टी साइड पे जैस जो फंदे जैसे हैं उनको हम सीधा सीधा बुनेंगे। सीधी साइड पे उल्टा बुना था और उल्टी साइड पे हम सीधा बुनेंगे। देखिए पहला फंदा इस तरह से उतार लेंगे। अब हम इस फंदे को इस तरह से क्रॉस करेंगे, इस तरह से। ये देखिए इसको फिर इसको आगे ले जाएंगे, इस फंदे से हम बुनेंगे। फिर इस फंदे को आगे लेके जाएंगे, ग्रीन कलर वाली वूल से हम इसको ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से क्रॉस करेंगे। इस फंदे को आगे लेके जाएंगे, फिर इससे बुनेंगे। फिर इस, इस वाली वूल को हम आगे लेके जाएंगे, फिर इस तरह, ये देखिए इस तरह, देखिए इसको आगे लेके, ये देखिए जो फंदे जैसे हैं उनको वैसे ही बुनेंगे हम। इसको आगे लेके क्रॉस कर लिया, ये देखिए ग्रीन कलर वाली वूल आगे लेके येलो वाली वूल से हम बुनेंगे। इस तरह से आएगा डिजाइन। बहुत इजी डिजाइन है फ्रेंड्स, ये सिर्फ दो सिलाइयों का डिजाइन है, एक उल्टी साइड, एक सीधी साइड से, एक उल्टी साइड से, इस तरह से आएगा। ये देखिए एक बार फिर देख लीजिए फ्रेंड। अब क्या करेंगे, ये वाली वूल को हम आगे लेके जाएंगे इस तरह से, फिर ये वाली वूल को आगे लेके जाएंगे, ग्रीन कलर वाली वूल से बुनेंगे इस तरह से। ये देखिए डिजाइन इस तरह से आएगा। तो फ्रेंड ये देखिए इस तरह से डिजाइन आएगा। तो इस तरह से ये पूरी रो कंप्लीट करके हम फिर सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे आ गए हैं, सीधी साइड पे इस तरह से डिजाइन आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए बहुत ही सुंदर डिजाइन है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब हम सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। पहला फंदा उतार लिया, अब सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। जो बेस कलर है उसी से हम सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे।
सीधा सीधा बुन के फ्रेंड्स ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड इसकी हम टोटल छः सिलाइयाँ करेंगे, तीन सिलाइयाँ सीधी साइड से और तीन सिलाइयाँ हम उल्टी साइड से करेंगे। सीधी साइड से सीधा बुनेंगे, उल्टी साइड से हम उल्टा बुनेंगे। तो ये छः सिलाइयाँ करने के बाद फ्रेंड फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फिर मैंने सीधी साइड से सीधा, उल्टी साइड से उल्टा बुनते हुए इसकी छः सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं। तो फ्रेंड इस तरह से ये डिज़ाइन आएगा, इस तरह से। अब फिर हम ये डिज़ाइन डालेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, दोनों वूल अपनी तरफ लाएंगे। इस तरह से एक फंदा येलो कलर का बुनेंगे, एक फंदा हम ग्रीन कलर का बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुनना है फ्रेंड्स, सीधी साइड से उल्टा बुनेंगे और उल्टी साइड से हम सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम बुन के पूरी रो हम कंप्लीट करके फिर हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे क्या करना है फ्रेंड, जो, जो फंदे जैसे हैं, येलो कलर वाले फंदे येलो कलर वूल, वूल से बुनेंगे और ग्रीन कलर वाले फंदे हम ग्रीन कलर वाली वूल से बुनेंगे, लेकिन हम सीधा बुनेंगे। सीधी साइड से उल्टा बुनेंगे, उल्टी साइड से हम सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन आएगा। ये देखिए इस तरह से डिज़ाइन आएगा। उसके बाद फिर छः सिलाइयाँ करेंगे, तीन सिलाइयाँ सीधी साइड से सीधा बुनेंगे, उल्टी साइड से हम उल्टा बुनेंगे। तो टोटल छः सिलाइयाँ फिर हम इसकी करेंगे। उसके बाद फिर हम ये डिज़ाइन डालेंगे। तो यानी ये तीन डिज़ाइन डालेंगे हम। तो तीन डिज़ाइन डालने के बाद फ्रेंड फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने तीन डिज़ाइन तक बना लिया है, एक दो तीन, तीन डिज़ाइन तक मैंने इस सॉक्स को बना लिया है। दो सिलाइयों मैंने डिज़ाइन डाला है, फिर छः सिलाइयाँ की हैं, तीन सिलाइयाँ सीधी साइड से सीधा बुना, उल्टी साइड से उल्टा बुना है। फिर उसके बाद दो सिलाइयों पर मैंने डिज़ाइन डाला है, फिर छः सिलाइयाँ की हैं, फिर दो सिलाइयों पर डिज़ाइन डाला है। उसके बाद फिर मैंने चार सिलाइयाँ की हैं, दो सिलाइयाँ सीधी साइड से सीधा बुना है, उल्टी साइड से मैंने उल्टा बुना है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, अगर आपने इससे बड़ा बनाना है तो दो फंदे इस साइड से, दो फंदे इस साइड से, यहाँ पे आप टोटल चार फंदे बढ़ा लीजिए। अगर छोटा बनाना है तो दो फंदे यहाँ से कम कर दीजिए, दो फंदे आप यहाँ से कम कर दीजिए, तो आपके चार फंदे, ये देखिए दो फंदे यहाँ से कम करेंगे, दो फंदे इस साइड से कम करेंगे, तो चार फंदे आपके कम हो जाएंगे। अगर आपने बड़ा बनाना है तो दो फंदे इस साइड से, दो फंदे इस साइड से बढ़ा लीजिए। जैसे पैंतालीस डालें, सैंतालीस सैंतालीस डाल लीजिए। छोटा करना है तो फोर्टी थ्री फोर्टी थ्री आप कर लीजिए। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमारे ये टोटल नब्बे फंदे हैं, तो चौबीस फंदे पहले हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
पहला फंदा उतार लेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब हमने सीधी साइड से सीधा, उल्टी साइड से उल्टा नहीं बुनना, हमने सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनना है। पहले चौबीस फंदे उल्टे उल्टे बुनेंगे, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। चौबीस फंदे उल्टे उल्टे बुन लिए। चौबीस फंदे हम इस साइड रखेंगे, जो बीच के फंदे हमारे बयालीस फंदे हैं उनका हम दो फंदों का एक करेंगे। बीच के जो बयालीस फंदे हैं उनका हम दो फंदों का एक करेंगे। तो फ्रेंड हमने दो फंदों का एक कर लिया, तो हमारे यहाँ पे बयालीस फंदे का हमने दो फंदों का एक किया तो हमारे यहाँ पे इक्कीस फंदे आ जाएंगे सेंटर में। तो उसके बाद देखिए फ्रेंड, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस, चौबीस फंदे हैं। इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे हमने क्या करना है, सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। सेंटर में हमने कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। सीधी साइड पे क्या करेंगे, पहले हम चौबीस फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। तो फ्रेंड चौबीस फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया। चौबीस फंदे हमारे इस साइड है, जो बीच के फंदे हमारे, हमने बयालीस फंदों का दो फंदों का एक किया तो, तो हमारे इक्कीस फंदे रह गए थे। अब इक्कीस फंदों का हम दो फंदों का एक करेंगे।
ये लास्ट में हमारा एक फंदा बचता है, इसको हम इसी तरह से बुन लेंगे। तो सेंटर में एक फंदा बचता था, हमने इसको ऐसे ही बुन लिया। उसके बाद फिर चौबीस फंदे इनको हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुनना है, कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम सीधी साइड पे आएँगे। तो फ्रेंड सीधी साइड पे आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम पहला फंदा उतार लेंगे। अब सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। अब हमने कोई भी फंदा यहाँ पे कम नहीं करना, जैसे हम सेंटर में फंदा कम करते थे, कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को हमने उल्टा उल्टा बुनना है। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर सीधी साइड पे आएँगे। उल्टी साइड पे भी हमने कोई फंदा कम नहीं करना। तो, तो फ्रेंड हमने इसकी चार सिलाइयाँ करनी है, दो सिलाइयाँ सीधी साइड से, दो सिलाइयाँ हमने उल्टी साइड से करनी है। सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से हमने उल्टा उल्टा बुनना है। तो ये चार सिलाइयाँ कंप्लीट करके फ्रेंड फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पे चार सिलाइयाँ कर ली हैं। यहाँ पे हमारी देखिए स्टार्टिंग से एक दो तीन चार, चार पल वाइज रो बनी है टोटल। स्टार्टिंग में चार सिलाइयाँ हमने जो बनाई थी उसमें हमने सेंटर में फंदे कम किए थे। उसके बाद फिर चार सिलाइयाँ हमने बनाई हैं, तो हमारे यहाँ पे दो पल वाइज रो बनी है, हमने यहाँ पे फंदे कम नहीं किए। अब हम क्या करेंगे, सीधी साइड पे है, सीधी साइड पे हम सभी फंदों को बंद कर देंगे। दो फंदों का एक किया, इस फंदों को इस सिलाई में लिया, दो फंदों का एक किया, इस फंदे को इस सिलाई में लिया। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम इस तरह से फ्रेंड्स हम ये पूरे फंदे यहाँ तक बंद कर देंगे। लास्ट में सभी फंदों को बंद कर दिया। तो इस तरह से ये हमारी सॉक्स दिखाई देगी। अब हम क्या करेंगे, अब इस सॉक्स की हम सिलाई करेंगे। ये सीधी साइड है, उल्टी साइड से हमने सिलाई करनी है, तो इस सॉक्स को हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। पहले यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे, फिर यहाँ से लेके हम यहाँ तक सिलाई करेंगे। दस सिलाई पहले हम छोड़ देंगे।
तो फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। अब यहाँ से लेके हम यहाँ तक सिलाई करेंगे, यानी 10 या 12 सिलाई पहले हम छोड़ देंगे। और यहाँ पे जो सिलाई करेंगे फ्रेंड्स, हम ना ज़्यादा टाइट करेंगे ना ही ज़्यादा लूज़ करेंगे। तो फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है, 12 सिलाई पहले मैंने छोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से खोलेंगे, इस वाली साइड को हम यहाँ पे रखेंगे इस तरह से, यहाँ से सिलाई करेंगे। तो फिर मैंने दोनों साइड से सिलाई कर ली है। अब इस सॉक्स को हम सीधा करेंगे। फ्रेंड इस सॉक्स में कितनी वूल लगी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड 24 ग्राम वूल में ये हमारी सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। तो दोनों सॉक्स में हमारी 48 यानी 48 ग्राम वूल लगेगी। इसके साथ ही फ्रेंड बहुत ही सुंदर सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। ये देखिए बैक साइड से फ्रेंड इस तरह से आएगी, बहुत ही सुंदर सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड्स ये 6 और 7 फुट साइज वालों को बड़े आराम से आ जाएगी। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के साथ बेल बटन को दबाना मत भूलिए ताकि जो मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।